हेलो तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ फनस काके कहने कि जैक्फूट का केट कैसे बनाते हैं बहुत ही आसान है इसको बनाना और बहुत ही जबारस टेस्टी भी बनाया है तो यह जैक्फूट के जो गरे होते हैं जो फूरूट होता है वो हमने 300 ग्राम ले उसके अंद अब हम हमारा second step होगा रवा यानि कि सूजी को रोस्ट करेंगे हम उसको भूल लेंगे 5 मिनिट तक यहां पर सैमोलिना यानि कि जो रवा होता है 200 ग्राम हमको लगा है और यहां पर हम यह पांच मिनिट तक इसको तवे पर रोस्ट कर लिया है तवा या पैन भी यूज कर सक अब हम चीजों को मुक्स करने के लिए हमने एक मिकसछार में सबसे पहले हमारा जो जैग्फूड का पेछ यानि की लिडिया है 100 ग्राम जो कि एंगा और यह 278 ग्राम इसको हेल्दी रखी है तो यहां पर 100 ग्राम ने केपाद और यह घी है इतिन पेपल्न इसमें घी लगा वह वाला इसको clarified butter भी बोलते हैं यहाँ पर हमने तीन टेबल स्पून एड़ कर दिया तो यह हम चीजों को मिक्स करने के लिए इस जार को मिक्सर जार को यूज करेंगे और थोड़ी से हमने हल्दी एड़ की है half teaspoon ताकि इससे natural color आ जाए इसको एक बार हम grind कर लेंगे चला लें इस रेस्पी को हमने बहुत जितना जादा हो सके healthy रखी है अब हम इसमें डालेंगे जो हमने रवा सूजी को रोज करकर रखा है अब हम इसमें एड़ करेंगे लिकिन थोड़ा सा रखेंगे क्योंकि हम इसको एक बार चलाने के बाद फिर से रवा एड़ करेंगे और यह है दूद यहां पर दूद टोटल लगा है 100 ml और थोड़ा साम बाकी रखेंगे दूद एंड में डालने के लिए आपको दिखाऊंगा और इसको एक बार फिर से चलाएंगे और इसको mix करने के बाद फिर से हम जो रवा बचा हुआ है वो add करेंगे इसमें यहां पर देखें त तो यह sweets के recipe में यह दाला जरूरी होता है तो यह उसके बाद हमारे cake का mixture हम हमारे पतिले में transfer कर लेंगे और हमें कुछ chop के हुए dry foods यानिकी जो cashew nut हैं यह सिर्फ cashew nut यानिकी काजू है जो हमारे अंदर के dry foods होंगे इसको एक बार आची तरिके से mix होने के बाद यह सारे cake के mixture को हम एगंटा अलग रख लेंगे तो इसको ढखकर हमको अलग रखना है उसके बाद हम इसको फिर से यहाँ पर देखें मैं आपको दिखाऊंगा यह एगंटा हो चुका है अब हम इसको mix करेंगे यहाँ पर देखेंगे यह completely set हो चुका है अब हम इसको थोड़ा सा consistency इसकी थोड़ा सामने जो maximum था वो हमने grant करने के टाम पर यूज किया और आखिर में जो बचावा दूता आधी आइड कर दिया है और इसको आच्ची तरिके से completely इसको mix करना है आपको गुमाते हुए एक बार यह mix होने के बाद अब हम इसमें add करेंगे baking powder जो हमने यूज किया है एक टी स्पून जैसे कि मैंने आपको बता ही है हमारी सूजी का cake है यानि कि सेमोलेना रवा का cake है तो यह mixture को हमको एक गंटा रखना पड़ा है इसलिए हमने इसको रख लिया था ताकि एक गंट baking powder हमने यूज किया है इसको अच्छे तरह किसे mix होने के बाद यह हमारा जो केक का mixture है इसको हम हमारे finally cake के बरतन में पोर करेंगे तो जो हमारे recipes होते हैं वो हम हमारी कोशिश होते है कि हम जादे जादा उसको healthy बनाए तो हमारे बाकी recipes भी check out करिए और अगर आपको हमारे recipes अ इसमें हम हमारा cake का mixture pour करेंगे दोस्तों यह healthy cake इसलिए है क्योंकि इसमें शक्कर नहीं है ना इसमें मैदा है और यह बिना अंडो का cake बनाए हमने तो यहां पे एक बार यह पूर होने के बाद उपर से हम watermelon seeds यानिकि जो मंदस होता है वह और तिल यानिकि sesame seeds दोलों को उपर स स्प्रिंकल कर लेंगे उसके बाद इसको हम रखेंगे हमारे oven में तो मैं आपको बताने वाला हूँ और एक बात यह है कि आपको नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में इसके complete ingredients की list और quantity मिल जाएगे इसको ज़रू चेक करें यहां पर रिखे मगर्स को add होने के बाद स्प् अब हम केक को काटेंगे तो इसके बाद 45 मिनिट अतिला रखने के बाद 45 मिनिट इसको 200 डिग्री सेल्चेस पर आपको बेग करना है उसके बाद यह कंप्लेटली रेडी हो जाएगा जाएगा जा पर लेगे किस तरीके से मैं आपको दिखांगा सॉफ्ट बना है और यह हमा अब आपने फैमिल और प्रेटली रेखने के यह कोई भी बना कर खा सकता है और जादा टेस्टी भी है और इसी केक को आप कूकर या पतिले में भी बना सकते है नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है उसको ज़रू चक आउट करिए यह आप रहें कितना सॉफ् ज़रू इसको लाइक करें अपने फैमिली और फैंकर आप सको शेयर करें और हमें आपके सजेशन्स और कमेंट्स बताते रहें तो आज हमने बनाया है जैकपूर यानि की पनस कथल का केक तो इसको देखिएगा हमारे बैकी रेसिपिस भी चेक आप करिए फिर मिलता है एक नहीं रेसिपिक के साथ तक तक के लिए खुलो आपीस